Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ झटपट से बनने वाली snacks की रेसिपी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने 200 ग्राम के करीब पत्ता गोभी ले लिया, जिसे हमने बारीक से कट कर लिया है। अब हम इसमें दो बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, साथ में हम इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। मिर्च आप अपने हिसाब से रखिए, जैसा आपको तीखा पसंद हो। अब हम इसमें थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे। तो अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो मसाले में हमने आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, आधी छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच जीरा और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब हम इसमें चार चम्मच बेसन डालेंगे और साथ में दो चम्मच चावल का आटा डालेंगे। चावल का आटा डालने से नाश्ता जो है वो क्रिस्पी सा बनेगा और टेस्टी भी लगेगा खाने में। अब हम क्या करेंगे, इसे हल लेते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो इसे हम अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले जो है ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के डो को तैयार करेंगे। तो इकट्ठा एक साथ पानी ना डालें। दो से चार चम्मच के करीब पानी डालने से ही डो हमारा तैयार हो जाएगा। तो देख सकते हैं हमने डो को तैयार कर लिया है। तो बस हाथों में हल्का सा तेल लगाएंगे और थोड़ी सी लोई को उठाएंगे और हम इसे टिक्की का शेप देते हुए तैयार करेंगे। तो पहले हाथों में हल्का सा तेल लगा लें, नहीं तो ये चिपक जाएगा हाथ में। तो यहाँ पे मैं इसे टिक्की की तरह बना रही हूँ और इसी तरह से हमें सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेना है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में और बहुत ही कम सामान में बन के तैयार हो जाती है। तो इसे हम प्लेट में रख देते हैं। आप इस नाश्ते को किसी भी मनपसंद तैयार कर सकते हैं। तो देख सकते हैं हमने सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लिया। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो चलते हैं फिर गैस की तरफ। तो यहाँ पे हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया था, तेल गरम है। तो अब हम क्या करेंगे, एक एक करके नाश्ते को डालेंगे। गैस को मीडियम रखें और इसे स्लो टू मीडियम आंच पर ही हमें फ्राई करना है। तो इसे पहले हमें दो मिनट के लिए एक साइड से फ्राई करना है। तो देख सकते हैं नीचे से इसका कलर जो है वो चेंज हो गया है। तो इसे हम पलट देते हैं और इसे पलटने में जल्दबाजी ना करें, नहीं तो ये टूट जाएगा। जब एक साइड से ये सिक जाए तभी इसे पलटे।
तो एक एक करके हम सारे नाश्ते को पलट देंगे और दूसरी साइड से भी हमें दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करना है। तो इसे हमें दोनों साइड ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो इसे तेज आंच पे फ्राई ना करें, नहीं तो ये जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो इसे दो से तीन बार ऐसे ही उलट पलट के फ्राई करेंगे ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए। तो ये देखिए हमने इसे टोटल पाँच से छः मिनट तक फ्राई कर लिया है। तो ये दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो गया है, बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है इसमें। तो बस अब हम इसे निकाल देंगे। तो सारे नाश्ते को प्लेट में निकाल लीजिए। तो देख सकते हैं कितना टेस्टी लग रहा है ये देखने में। तो बचे हुए नाश्ते को मैं ऐसे फ्राई कर लेना है दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो गर्मा गर्म नाश्ता बनके तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे शाम के चाय के साथ हल्की फुल्की भूख में बना के खा सकते हैं। बच्चे हो या बड़े, सबको पसंद आएगा। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।